वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
हेलो दोस्तों, exam preparation में मैं प्रियंका एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूं। और आज जो मैंने टॉपिक लिया है उसमें है आधुनिक भारत में कृषि, उद्योग, धंधे और व्यापार। क्योंकि Modern Indian history मैं स्टार्ट कर चुकी हूं, इससे पहले इंडियन ज्योग्राफी कंप्लीट हो चुकी है। अगर आप न्यू हैं चैनल पर तो डेली एक क्लास दोपहर एक बजे आती है जिसमें आप मेरे साथ जीएस सेक्शन कवर कर सकते हैं। किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सभी के लिए क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसकी जितनी भी क्लासेस हो रही है मैं सारी प्लेलिस्ट में ऐड कर रही हूँ, आप चैनल पर विजिट करेंगे आसानी से मिल जाएगी। या फिर आप कोई और कोर्स परचेज़ करना चाहते हैं अदर किसी स्टेट पीसीएस की, R O R O re exam या यूपी पीसीएस जैसे एग्ज़ाम की, B E O, UP triple S C से रिलेटेड एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो इन सभी कोर्सेज़ के लिए आपको क्या करना है, study for civil services का ऐप डाउनलोड कीजिए गूगल प्ले स्टोर से और जो भी कोर्स आपको चाहिए वो वहाँ पर आप परचेज़ कर सकते हैं और Gyan sir coupon code apply करके आप ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट भी पा जाएंगे। तो ये हो गई आपके कोर्स से रिलेटेड जानकारी। अदर कोई जानकारी चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने नंबर प्रोवाइड किया है, आप कॉल या मैसेज करके जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिए, आधुनिक भारत में कृषि, उद्योग, धंधे और व्यापार हम लोग देखेंगे कैसे कैसे। अभी देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में आपने पढ़ा, यूरोपीय कंपनी आई, पुर्तगाली आए, ब्रिटिशर्स आए, इसके साथ साथ फ्रेंच और डेनिश सभी को हमने पढ़ा। लेकिन क्या होता है, अंग्रेज अपना व्यापार तो फैलाते ही हैं, धीरे धीरे यहाँ पर वो अपनी सत्ता भी स्थापित करने लगते हैं। ये तो हम लोग पढ़ ही रहे थे। अब उसमें भी हमने मैसूर देखा, बंगाल का साम्राज्य देखा, पंजाब वाला क्षेत्र देखा, ऐसे कर करके सारे क्षेत्र भी देख लिए हैं जहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी अपने आप को स्थापित कर ली है। अब हम देखेंगे कैसे कैसे कृषि में बदलाव आ रहा है, उद्योग धंधे कैसे बढ़ रहे हैं, व्यापार में क्या क्या बदलाव हो रहे हैं, वो हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। तो कृषि में कौन कौन सी व्यवस्था थी उसको सबसे पहले देखेंगे। तो भू राजस्व व्यवस्था में सबसे पहले आती है Mahalwari व्यवस्था। ये उत्तर पश्चिम प्रांत में, मध्य प्रांत में स्टार्ट की गई थी। इस व्यवस्था को प्रारंभ किया था और इसको शुरू करने का जो श्रेय है वो दिया जाता है हॉल्ट मैकेंजी को। इस व्यवस्था के अंतर्गत कितने प्रतिशत भूमि आती थी ये पूछा जाता है, तो तीस प्रतिशत भूमि को लाया गया था। इस व्यवस्था में भू राजस्व का बंदोबस्त एक पूरे गांव या महाल में जमींदारी या प्रधानों के साथ किया जाता था। किसान लगान की दर को मुखिया या फिर जमींदारों के पास जमा कर देते थे। उसके बाद जो जमींदार होते थे वो British सरकार को लगान दिया करते थे। इस व्यवस्था का मुख्य दोष क्या था कि उसने जमींदारों को धीरे-धीरे शक्तिशाली बना दिया। तो इसमें दोष तो यही निकल के आएगा कि जमींदार शक्तिशाली होंगे, किसानों को लूटेंगे। अब फिर अगला देखिए, बात की जाए कृषि के बाद उद्योग धंधों की, तो आप देखेंगे यहाँ की हालत इतनी ख़राब कर दी थी इन लोगों ने कि यहाँ से कच्चा माल तो ले जाते थे, वहाँ से अपना माल ले आकर के यहाँ पर बेचते थे। तो यही रहता है कि कच्चा माल यहाँ से भेजा जाता था और जो वहाँ से माल आता था तो यहाँ पर बेच दिया जाता था। उद्योग धंधे धीरे धीरे आप देखेंगे ना के बराबर थे या ये धीरे धीरे नष्ट कर रहे थे। तो मॉरिस डी मॉरिस अपने शोध पत्र में लिखते हैं, इनका शोध पत्र था Indian economy in the nineteenth century a symposium. इसमें इन्होंने भारत में British शासनकाल की निरुद्योगीकरण की प्रक्रिया को नकारा, बोला ये मिथक है, ऐसा कुछ नहीं हुआ था। निरुद्योगीकरण के आंकड़ों को प्राप्त करना मुश्किल है। उनका मानना है कि इस काल में आर्थिक गतिविधियां बढ़ी थी। यद्यपि उनके मत को जो भारतीय विद्वान हैं वो स्वीकार नहीं करते हैं, वो जरूर बताते हैं कि British काल का सच क्या था। भारत में सर जेम्स विल्सन द्वारा पहली बार टैक्स लागू किया गया था और भारत का पहला जो केंद्रीय बजट है, ये याद रखने वाला तथ्य है कि 7 अप्रैल 1860 को स्वतंत्रता पूर्व वित्त मंत्री जेम्स विल्सन द्वारा पेश किया गया था। तो 7 अप्रैल 1860 को आपको याद रखना है। 1860 ईस्वी के भारतीय आयकर अधिनियम को अठारह सौ सत्तावन के सैन्य विद्रोह के कारण सरकार द्वारा किए गए नुकसान को पूरा करने के लिए लागू किया गया था और 1886 में अलग आयकर अधिनियम पारित कर दिया गया और यह अधिनियम समय-समय पर विभिन्न संशोधनों के साथ लागू रहा। 1886 के भारतीय आयकर अधिनियम के तहत आय को चार अनुसूचियों में विभाजित किया गया था, जिन पर अलग से कर लगाया जाता था और इस तरह 1886 में भारतीयों पर आयकर स्थायी रूप से लागू कर दिया गया था। अब आप देखेंगे भारत में नमक कर भी लिया जाता था और इसकी शुरुआत की गई थी 1835 में। यह तब प्रारंभ हुआ जब British ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में प्रांतों पर अपना शासन शुरू किया था। नमक मार्च हो गया या दांडी मार्च के नाम से जाना जाता है, नमक सत्याग्रह भी इसे कहते हैं। इसको गांधी जी ने शुरू किया था। कब? 6 अप्रैल 1930 को दांडी में अवैध रूप से नमक बनाकर नमक कानून को तोड़ा था, ठीक है। और British ईस्ट इंडिया कंपनी ने, यह भी हम लोग आगे पढ़ेंगे दांडी मार्च के बारे में भी, British ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने शासन के प्रारंभिक दिनों में भारत में शिक्षा प्रसार के लिए प्रयास नहीं किया। हालांकि शिक्षा उपकर की जानकारी यहाँ पर नहीं मिलती है। तीर्थ यात्रा कर लिया जाता था, संभवतः सत्रहवीं शताब्दी में शुरू किया गया था, परंतु अठारह सौ छियासी ईस्वी के आसपास किसी भी तीर्थ यात्रा कर की जानकारी नहीं मिलती है। राजनीतिक तथा व्यापारिक पुनर्गठन के साथ पुराने नगर जैसे कि आगरा हो गया, लाहौर, दिल्ली, ढाका, मुर्शिदाबाद और पटना यहाँ पर पतनोन्मुख हो गए और साथ ही नए शहर यहाँ पर बसे जैसे कि मद्रास है, मुंबई है, कलकत्ता का उदय हुआ, जो शिक्षा, व्यापार, प्रशासन, वाणिज्य आदि के महत्वपूर्ण केंद्र भी बन गए थे। सी ए बेली के अनुसार 1720 के दशक के मध्य गंगा क्षेत्र में छोटे कस्बों का काफ़ी विस्तार हुआ था और बम्बई का Victoria terminal station Indo Saracenic शैली के आधार पर बनाया गया था। आप देखेंगे धीरे धीरे विकास कैसे हो रहा है और ये किस शैली में बना है ये जानना ज़रूरी है। तो ये नवगौथिक शैली में बना हुआ है। एफ डब्ल्यू स्टीवंस द्वारा इसका डिज़ाइन किया गया। कामगार क्षतिपूर्ति अधिनियम कब आया? तो ये 1923 में आया। कामगारों और उनके आश्रितों को रोजगार के दौरान उसी के कारण लगी चोट और दुर्घटना तथा जिसकी परिणति विकलांगता या मृत्यु में हुई हो तो क्षतिपूर्ति की अदायगी का प्रावधान किया गया। यह अधिनियम रेल कर्मचारियों और अधिनियम के अनुसूची में यथा निर्दिष्ट ऐसे कार्यों में लगे लोगों पर लागू होता है। अब इन सबसे परेशान होकर के किसान क्या करते थे? विद्रोह भी करते थे। कृषि में क्या था, किसानों की दुर्दशा होती जा रही थी, इसलिए इसमें आप देखेंगे दक्कन के किसान विद्रोह को मुख्य रूप से मारवाड़ी और गुजराती साहूकारों के खिलाफ किया गया था। Raiyyatwari व्यवस्था के अंतर्गत अब देखेंगे, अभी हम लोगों ने Mahalwari देखी थी, दूसरी भू राजस्व व्यवस्था है ये Raiyyatwari. इसके अंतर्गत रैयतों को भारी कराधान का सामना करना पड़ा। वर्ष 1874 में रैयतों ने साहूकारों के खिलाफ एक सामाजिक बहिष्कार आंदोलन का आयोजन किया। ये सामाजिक बहिष्कार पूना, अहमदनगर, सोलापुर, सतारा इन गांवों में तेजी से फैला था। सरकार इस आंदोलन को दबाने में सफल रही और सुलह के उपाय के रूप में दक्कन कृषक राहत अधिनियम भी आया। कब आया ये? 1879। आप पिछले प्रश्न पत्र उठा करके देखेंगे तो कुछ इसी प्रकार के अधिनियम को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाने के लिए आता है, इसलिए ध्यान से इन डेट को ज़रूर देखते रहिए, इन तथ्यों को याद करते रहिए। तो आपको याद रखना है दक्कन कृषक राहत अधिनियम आया 1879 में। गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक ने 1834 से 35 में लिखा, इस दरिद्रता के समान दरिद्रता वाणिज्य में शायद ही कभी रही है, बुनकरों की हड्डियां भारत के मैदानों को विरंजित कर रही हैं। बंगाल में देखिए नील की खेती के बारे में आप जानते हैं, नील विद्रोह भी हुआ था। तो 18वीं शताब्दी से चली आ रही थी नील की खेती, दो मुख्य रूप से प्रचलित थी, निजाबाद और रैयती। निजाबाद में क्या होता था, स्वयं प्रणाली में प्लांटर क्या करता था, उन जमीनों पर नील का उत्पादन करता था जिन्हें वे खुद से नियंत्रित करते थे, और रैयती किसान प्लांटर के साथ अनुबंध के तहत अपनी जमीन पर नील की खेती करते थे। तो ये दो तरह से होता था नील की खेती उस समय पर। सन 1890 में एन एम लोखंडे ने मुंबई मिल हैंड एसोसिएशन की स्थापना की। तो अब अगर आपसे मुंबई मिल हैंड एसोसिएशन की स्थापना पूछी जाएगी तो वर्ष याद रखना है 1890 में, और आपको ये भी मानना पड़ेगा ये भारत का पहला मजदूर संगठन माना गया था। लोखंडे ने 1880 ईस्वी में अंग्रेजी और मराठी में दीन बंधु नामक एक साप्ताहिक अखबार का प्रकाशन किया। कांग्रेस कार्य समिति ने 1950 ईस्वी में जमींदारी उन्मूलन की संस्तुति करने वाला प्रस्ताव भी अंगीकार किया था।
अनुबंध नीति में राज्य द्वारा व्यापार में किसी प्रकार का कोई हस्तक्षेप नहीं किया जाता था, जिसे व्यापार मुफ्त होता था। अब देखेंगे भूमि सुधार कौन कौन से अधिनियम किस वर्ष में आए। अब अगर क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाने को आएगा तो ये गलत नहीं होना चाहिए। तो पंजाब भूमि हस्तांतरण अधिनियम आया था 1900 ईस्वी में, दक्कन कृषि राहत अधिनियम आया 1879 में, उत्तर पश्चिमी प्रांत भूमि हस्तांतरण अधिनियम आया 1873 में और मध्य प्रांत भूमि हस्तांतरण अधिनियम आया 1916 में। डेट याद कर लीजिए अच्छे से। आज की क्लास में सबसे महत्वपूर्ण लिस्ट है ये, जिसे आपको प्रिपेयर करनी है। तो भू राजस्व प्रणाली समझनी है, कौन सा अधिकारी था, किसके समय पर लागू की गई। तो सबसे पहले देखिए थॉमस लॉ होता है 1756 से 1834 ईस्वी तक। तो यहाँ पर कॉर्नवालिस के द्वारा लागू की गई थी स्थायी बंदोबस्त, इसमें इसकी महत्वपूर्ण भूमिका रही थी और स्थायी बंदोबस्त British भारत के 19% भागों पर लागू की गई थी। फिर अलेक्जेंडर रीड का नाम याद रखिए, जो Raiyyatwari बंदोबस्त था, इसमें इसके प्रणेता थे टॉमस मुनरो और अलेक्जेंडर रीड। और ये व्यवस्था British भारत के इक्यावन प्रतिशत भूभाग पर लागू की गई थी। एच ई गोल्ड स्मिथ ये जुड़े थे बॉम्बे योजना से। और हॉल्ट मैकेंजी का नाम अभी हम लोगों ने पढ़ा था, Mahalwari बंदोबस्त में आता है। इस प्रस्ताव का सर्वप्रथम 1819 में जो प्रस्तुतिकरण है वो हॉल्ट मैकेंजी के द्वारा किया गया। यह व्यवस्था British भारत के 30 प्रतिशत भूभागों पर लागू की गई थी और Mahalwari जो प्रणाली है इसको सबसे पहले बंगाल प्रेसिडेंसी में इसके उत्तर पश्चिमी प्रांतों में लागू किया गया था और इस क्षेत्र का अधिकांश भाग वर्तमान में अब उत्तर प्रदेश में है। इसके बाद इस प्रणाली को आगरा और अवध में लॉर्ड विलियम बेंटिक द्वारा लोकप्रिय बनाया गया था और बाद में इसे मध्य प्रदेश और पंजाब तक लागू किया गया था। तो आपको याद रखना है जो स्थायी बंदोबस्त है ये 19 प्रतिशत भूभाग पर, Raiyyatwari जो बंदोबस्त है ये इक्यावन प्रतिशत भूभाग पर और Mahalwari बंदोबस्त लागू किया गया 30 प्रतिशत भूभाग पर। इस तरीके से आपको ये क्षेत्र याद रखने हैं और कौन-कौन से अधिकारी से जुड़े थे उनको भी तैयार कर लेना है। British शासन के दौरान कृषि के व्यवसायीकरण भी किए गए। अब इसके कारण क्या-क्या थे वो भी देख लीजिए। तो भारत कच्चे माल के प्रदायक के रूप में सीमित कर दिया गया। परिवहन के बेहतर साधनों ने कृषि उत्पादन के व्यापार को सुगम बनाया। भू राजस्व के भुगतान का मौद्रीकरण किया गया और इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति भी इसका एक कारण थी। नकदी फसलों में विदेशी पूंजी का निवेश। तो British सरकार द्वारा सीमा शुल्क अवकाश नीति कब आई ये भी देख लीजिए, अठारह सौ बयासी से अठारह सौ चौरानवे के दौरान। ध्यातव्य है कि अंग्रेजी सरकार ने भारतीय व्यापार को हतोत्साहित करने और British व्यापार को प्रोत्साहित करने के लिए निर्यात शुल्क बढ़ा दिया और आयात शुल्क को इन्होंने घटा दिया था।
22 मार्च सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी को कॉर्नवालिस ने स्थायी बंदोबस्त को पश्चिम बंगाल में लागू किया था और इस व्यवस्था में भू राजस्व सदैव के लिए निर्धारित कर दिया गया, जो जमींदारों को प्रतिवर्ष जमा करना पड़ता था। इस व्यवस्था में होता क्या था कि लगान का दस बटे ग्यारह भाग सरकार का और एक बटे जो ग्यारहवां भाग था वो जमींदारों को निश्चित किया गया था, वो जमींदारों के लिए था। तो ये भी आपको याद रखना है कितना भाग सरकार का था और कितना जमींदारों का था। तो जमींदारों को इससे सर्वाधिक लाभ हुआ क्योंकि उनकी जो भूमि थी उन पर वास्तविक अधिकार उनका स्वीकृत कर लिया गया और भूस्वामित्व परंपरागत हो गया। कॉर्नवालिस का मानना था कि स्थायी बंदोबस्त के कारण जमींदार कृषि का विकास करेंगे और नई तकनीक और उर्वरकों को बढ़ावा देंगे। इसके बाद धन निष्कासन का सिद्धांत दे दिया दादा भाई नौरोजी ने। वो कब दिया तो इसको भी देख लीजिए, इसका उल्लेख किया दो मई अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में इंग्लैंड डेब्ट टू इंडिया में। नौरोजी ने धन निष्कासन को देश के सभी रोग और दुख और दरिद्रता का वास्तविक और मूल कारण घोषित किया। 1850 ईस्वी के बाद ब्रिटेन के पूंजीपतियों ने अपने धन पर लाभ कमाने हेतु भारत में बड़े पैमाने पर पूंजी का निवेश किया। रेल निर्माण, सरकार को कर्ज, चाय, रबर, कॉफ़ी आदि उद्योगों में निवेश किया गया। लाभ के गारंटी के अंतर्गत रेल निर्माण में पूंजी निवेश पर सरकार का पाँच प्रतिशत लाभ की गारंटी भी दी गई थी। तो आज की क्लास में हम लोगों ने जो कृषि में पढ़ा भू राजस्व व्यवस्था को, जिसमें Mahalwari है, स्थायी बंदोबस्त है, ठीक है, इसके साथ साथ Raiyyatwari व्यवस्था है, तो इन व्यवस्थाओं को पढ़ा। इसके साथ साथ आप देखेंगे उद्योग धंधों में क्या कर रहे हैं कि कच्चे माल से यहाँ ले जा रहे हैं, कच्चे माल को ले जाकर वहाँ पर और यहाँ पर फिर से लेकर के आ रहे हैं अपना बना हुआ माल और बेच रहे हैं। उसके लिए इन्होंने रेल निर्माण किया, अलग-अलग चीज़ों को विकसित किया। क्यों किया? अपने फ़ायदे के लिए, ठीक है, ये अपना फ़ायदा देख रहे थे और इस प्रकार धीरे-धीरे लूटते ही चले गए भारत को। और यहाँ पर आप देखेंगे इसके बाद बहुत से अकाल पड़ेंगे, सूखा आएगा, भुखमरी होगी, धीरे-धीरे इन्हीं में क्या होगी, जनता परेशान होती रहेगी। और इसीलिए धन निष्कासन का सिद्धांत भी दादा भाई नौरोजी ने समझाया था। आगे चल करके हम इसको भी डिस्कस करेंगे। तो आज जो आपने पढ़ा, आई होप आपको समझ में आया होगा। किसी भी पॉइंट में दिक्कत आ रही है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसकी, इस टॉपिक की या फिर हिस्ट्री डिटेल में पढ़ना चाहते हैं या किसी सब्जेक्ट को आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं अपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, तो आप अपना कोर्स परचेज कर सकते हैं। गूगल प्ले स्टोर पर जा कर के स्टडी फॉर civil services का ऐप डाउनलोड करेंगे, वहाँ पर आपको आसानी से आपके कोर्सेज मिल जाएंगे। जो भी कोर्स चाहिए आप परचेज़ कीजिए। वहाँ पर Gyan sir coupon code apply करेंगे, ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल जाएगा। इसके साथ साथ ये नंबर्स दिए गए हैं, आप इन पर भी कॉल या मैसेज करके जानकारी ले सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को शेयर करते रहिए। मैं ऐसे ही टॉपिक के साथ नेक्स्ट क्लास में आती हूँ, तब तक के लिए धन्यवाद।